Hi everyone, welcome back to Swadesh Vyanjan. सेमिया या वर्मीसिली फ्रूट कस्टर्ड तो आप लोगों ने बहुत बार खाई होगी और बनाई भी होगी, पर क्या ये फ्रूट कस्टर्ड कभी आप लोगों ने फेनी से बनाकर तैयार की है? अगर नहीं तो चलिए आज मेरे साथ बनाकर ट्राई कीजिए। ये Pheni Fruit Custard सिर्फ पंद्रह मिनट में बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही लाजवाब लगती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Pheni Fruit Custard. सबसे पहले हम कस्टर्ड बनाकर तैयार करेंगे और इसके लिए मैंने लिया है फेनी। ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाती है। इसे मैंने छोटा छोटा क्रश कर लिया है और इसी के साथ मैंने लिया है यहाँ पर थोड़ा सा ठंडा दूध, जिसमें मैं दो चम्मच के करीब कस्टर्ड पाउडर मिला रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। फेड़ियों को कस्टर्ड में मिलाने से पहले हमें इसे हल्का सा रोस्ट करना होगा। तो मैंने इसे एक पैन में डाला है। पैन में मैंने घी या तेल कुछ भी नहीं डाला है, इसे हमें ड्राई रोस्ट ही करना है। एक से दो सेकंड के लिए ही हमें इसे रोस्ट करना है। तो ये अच्छे से भुन गई है, इसे निकाल लेते हैं। और अब मैं सेम पैन में ले रही हूँ दूध। दूध को मैंने पहले से उबाल कर रखा था। जैसे ही हल्का सा दूध गर्म हो जाएगा, मैं इसमें कस्टर्ड वाला मिश्रण मिला दूंगी जो हमने पहले से तैयार करके रखा था। ध्यान रहे कि इसे हमें बहुत ज़्यादा पकाकर गाढ़ा नहीं करना है, बस हमें इसे अच्छे से उबाल लेना है। तो पाँच मिनट हमें इस दूध को उबालना है। गैस बंद कर देते हैं और दूध को हल्का सा ठंडा होने देते हैं। दूध हल्का सा ठंडा हो जाए तब हमें इसमें फेनी ऐड कर देना है। एकदम उबलते हुए दूध में आपको फेनी ऐड नहीं करना है, वरना ये बहुत ज़्यादा सॉगी हो जाएगी और इसका टेस्ट बहुत ही ख़राब आएगा। तो आप दूध को हल्का ठंडा कर लें, उसके बाद इसमें आप फेनियों को ऐड करें। पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ दें। देखिए ये कितनी गाढ़ी हो गई है। एक बोल में ट्रांसफ़र करने के बाद अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कंडेंस मिल्क। कस्टर्ड का ये मिक्सचर दही जितना गाढ़ा ना हो जाए, इसी के लिए मैंने इसमें कंडेंस मिल्क लास्ट में ऐड किया है। और इसे अच्छे से मिलाकर अब हम इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो मैंने इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रखकर ठंडा कर लिया था। तो अब चलिए इसे असेंबल कर लेते हैं। और इसके लिए मैंने यहाँ पर एक लंबा ग्लास लिया है और इसमें ऐड कर रही हूँ सोक किया हुआ चिया सीड। चिया सीड के बाद इसमें ऊपर से डालेंगे कस्टर्ड जो हमने तैयार किया है। और अपनी पसंद से आप कोई भी फ्रूट यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है अनार, बारीक कटा हुआ सेब, थोड़े से पके हुए केले और आम का सीज़न चल रहा है तो थोड़े से आम भी मैंने इसमें डाले हैं। ऊपर से फिर से हम इसे कवर कर देंगे कस्टर्ड से।
और अब इसे गार्निश कर रही हूँ बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट से, जिसमें काजू, पिस्ता, बादाम और किशमिश है। और थोड़े से अनार के दाने मैं ऊपर से डाल रही हूँ। देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। तो है ना ये एकदम नई और आसान सी रेसिपी। एक बार घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो ये थी आज की Pheni Fruit Custard की रेसिपी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ कुछ नई बातों के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और मेरी वीडियोस देखते रहिए।